जैसा कि आप देख चुके हो भरती बहुत अच्छी है और सांदार है बस आपको सही दिसान नर्देश और जानकारी की जरुवत है जिससे आप इस भरती को पूरा कर पाओ सरकारी नौकरी लग पाओ तो बस आपको एक काम करना है मेरे साथ अंग तक बने रहना सरकारी जौब यह सीरियस हो जाओ अगर आपको जौब चाहिए तो और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दो जिससे आपके पास सरकारी नौकरी की अपडेट आ जाए जैसा कि मैंने बताया सरकारी नौकरी है और बहुत आसान है इस जौब को प्राप्ट करना दी ट्रिपल एस वी में निकली है आपकी जेल वार्डन और आपकी मैटरन की पोश्ट ठीक है अब मैं आपको टोटल बता देता हूँ पोश्ट कितनी है इसकी पोश्ट रहने वाली है आपकी लगबग लगबग 4800 प्लस 4800 से उपर पोश्ट है अच्छी खासी भरती है एज 18-27 साल SC, ST 5 साल और OVC 3 साल जो सर्टिफिकेट आपका चलेगा इसके लिए सेंटर लेवल का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए एज मैंने बता दी ये है इस भरती की पूरी बात अब किलास मातर 12 किलास पास होना चाहिए सिर्फ 12 किलास जॉब जॉब दिल्ली में रहेगी आपकी और दिल्ली में रहने के साथ साथ आपको सारी सुविदा मिलेंगी हरे टी एडियस रहना खाना पीना सब सरकार की तरफ से ये तो रही ये बात सेल्डी की बात कर दूँ मैं आपसे 25,500 से 81,100 रुपे मिलेंगे आपको 81,100 रुपे ये है इस भरती की सेल्डी अब मैं आपको बता दूँ ये भरती आपकी औल इंडिया भरती है वहिया और मेल और फीमेल दौनों इस भरती के फॉर्म को फिल कर सकते हैं इसके बाद इसमें जो आपका एक्जाम है ना वो ही है बस मैटर रखता है फिजीकल हो जाता है फिजीकल मैटर रखता ही नहीं है दौबारा सुन लो फिजीकल मैटर नहीं रखता एक्जाम है बस और exam भी ज्यादा हवाजी वाला नहीं है D.A.S.V का तो खास कर क्यों क्योंकि इसका exam होता है आपका 12 लेवल का और इसमें जो आपका question आएंगे जो question बनेंगे इस तबारे में आपको कोई नहीं बताएगा 10th, 11th और 12th इन तीन क्लासों में से बनेंगे 9th में से भी नहीं बनेंगे आपको भी बता दूँ जो दिया जाएगा वो ही पेपर में आएगा ऐसा नहीं है राज्ये दूसरे राज्यों की तरह है देते हैं कुछ आता है कुछ सेंटर का exam है 10th, 11th, 12th N.C.E.R.T की बुकलाईए 10th, 11th और 12th की exam के लियर सबसे अधास आने इस बिजाब को पाना इसके बाद अब मैं आपको बता देता हूँ इसका exam का procedure आनि के आपका slayvus सबसे पहले अगर मैं slayvus की बात करूँ तो 200 question है भाईया 200 marks के ठीक है इन में 40 number के आपकी आएगी English 40 number की आएगी आपकी Hindi 40 number की आएगी Reasoning 40 number की आएगी आपकी GK और CA Journal knowledge और current affair 40 number का आएगा आपका मैत अब English के लिए नी तु में की बुकले लीजे या आप black book ले लीजे इंग्लिस clear अगर आपने ये बुक पढ़ ली तो Hindi के लिए loose end ले लीजे सिर्फ loose end और एक आती है current publication की सिर्फ एसल हिंदी की जो अब तक BSSV SSC ने जितनी question पूछे हैं आप चाहो तो English की भी current publication की ले सकते हो अब की लेज टेस्ट दो हजार चौविस की चिसमें लगब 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 पंद्र हजार के आसपास question होते हैं current publication की reasoning के लिए और math के लिए आपको मैं recommend करूंगा YouTube पैसे किसी अच्छे math teacher और reasoning के teacher की videos आप तसली से देखें और कम से कम उन वीडियो को देखकर एक कहां भी पहन ले लीजिए और practice करिए reasoning और math practice का game है खेल है आप आजाते हैं GK और CEP GK के लिए मैंने अभी आपको बताया current publication की बुक current publication की GK के लिए current affair के लिए speedy speedy एक आती है अरिहंग इन से clear हो जाएगी current affair ठीक है ज़्यादा hard चीज़े इस exam में बिल्कुल भी नहीं पूछी जाती अब मैंने आपको स्लेवस बता दिया पलस में exam के लिए करने के लिए बुकी बता दी अब आपका फर्ज बनता है सर हमारी इतनी help कर रहे हैं तो हम सर के चनल को subscribe करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा करें ये आपका फर्ज बनता है क्यों क्यों कि मैं आपके घर में सरकारी हो की चाता हूँ चाहे कुछ हो जाए इसके बाद अब मैं ले चलता हूँ आपको इसके physical पर physical जैसा कि मैंने का zero के बराबर है सबसे पहले आप male का देख लीजिए male और चलो female donor का ही बता देता हूँ मेल में अगर मैं आपसे बात करूँ देखो हाइट 170 फीमेल में हाइट आपकी बात करूँ 157 अब SC और ST के लिए 5 cm की छूट होती है यह सब को बता वहिया 5 cm की छूट है इसके बाद अब मैं आपको बता दूँ चैस्ट चैस्ट 81 cm 5 cm फुला कर यानि के 6 cm हो गई वहिया लड़कियों में कोई इसका लेना देना है नहीं इसके बाद गोर्खा के लिए 5 cm की छूट है वहिया हाइट में पहले बता देता हम गोर्खा के लिए और SCBC सब को 5 cm की छूट में लेगी अब आजाते हैं रणिंग पर रणिंग यानि के रेस रेस होगी 1600 मीटर की कितने मिनट में होगी 6 मिनट में इसकी लड़कियों की होगी 800 मीटर की कितने मिनट में 800 मीटर की होगी वहिया आपकी 4 मिनट में आधा कर दो इसका अब लड़कों के बारे में बात करूँ तो हाई जम हाई जम्प तीन पॉइंट चार और लड़कों लड़कियों के लिए हाई जम्प इसमें लड़कियों के लिए हाई जम्प नहीं है सिर्फ लॉंग जम्प है और लॉंग जम्प है आपकी नौ फीट तीन चांस मिलेंगे इसी में भी ऐसे ही लड़कों के बारे में अगर बात करूँ तो लॉंग जंप में लॉंग जंप लड़कों के लिए टेरे फिट है वह या और टेरे फिट वही है आपके तीन से पांच सांस मिलेंगे आपके जैसा कि आपको पता है यह है लड़के लड़कियों का फिजीकल इस फिजीकल से लड़के लड़कियों के नंबर पे कोई फरक नहीं पड़ेगा नहीं इससे आपका सेलेक्शन हो रहा है सेलेक्शन हो रहा है आपका सीधा सीधा एक्जाम से तो मैं आपसे कहूंगा आप एक्जाम की तयारी करें किस आख बन करके लिया जादा धेर इकटा मत्तरों बुक्स का सिर्फ इनी को पढ़ लो यह यह और आपको जो करन्ट अफेर है उसमें भी आपको जो भारत का गरीबी में कितना स्थान है यह बगरा यह चीज़ होती हैं बेसिक बेसिक चीज़ होती है कौन सा राज्य गरीब है चीज़ आपको पढ़नी है मोदी जी अब की बार कहा गए हैं यह चीज़ आप से पूशी जाएंगी जो करन्ट है किस राज्य में सबसे जादा गहों होता है इस तरीके के फिलाल की डेट में 2024 में इस तरीके के आपके कॉशन आने वाले ज्यादा हार्ड या हबवाजी वा भी आती है उसको लियाओ और उस लूसेंट की बुकों तीन चार बार की जाओ सरकारी नोगरी लगने से किसी का माई का लाल किसी का पाप नहीं लोग सकता आपको यह थी जानकारी अब आप सो उत्रेंगे सर जी आगी डेट तो बताओ डेट कवाएगी सेलरी वेली सब बता लाएगी एपलाई बता दू मैं आपको इसका एक्जाम इसका फॉर्म निकलेगा सिस्तंबर से अक्टूबर के महीने में ठीक वह यह एक महीने सिस्तंबर से अक्टूबर में और आपका नवंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे और डिसंबर में आपका एक्जाम हो जाता है ड 2023 में तो साथ तारिक से इसके एक्जाम है साथ तारिक से लेकर 24 तारिक तक जानिके 24 जुलाई तक आपके एक्जाम है 24 से 27 27 जुलाई है इसकी साहर तो I hope आप अच्छे समझ गया हूंगे मैंने फिर दोबारा से आपको यह की बात कही है कि आप अगर सरकारी नोकरी के फिर्ट कराती है उपलब्द कराती है तो आप अब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें लाइक करने से हमें बहुत ज़्यादा एक प्रकार से सुखा नुवाब होता है कि आप हमारे वीडियो को पसंद कर रहे और इस वीडियो को आपका फर्ज बनता है ने को जोईन कर लिए जिससे आपके पास जितनी भी नोटिक प्रियस आने सरकारी नौपरियों के और जितनी भी अपडेट है वो प्रॉपर तरीके से आती रहें तो आप प्लीज अभी से तैयारी शुरू कर दें नमस्कार